नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पुराने मेंबर आईडी का पैसा फंस जाए तो उसे किस प्रकार से निकाल लेंगे। मान लीजिए आपने पाँच छः कंपनियों में काम किया, तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना होता है कि पुराने मेंबर आईडी, जितने भी पुराने मेंबर आईडी है, सारे मेंबर आईडी का पैसा को नए मेंबर आईडी में, जो प्रेजेंट मेंबर आईडी होता है उसमें ट्रांसफ़र करना होता है। उसके बाद आप लोगों को फुल एंड फाइनल रिक्वेस्ट लगाना होता है। लेकिन लगा लीजिए आपसे गलती हो जाए और एक दो मेंबर आईडी का पैसा छूट जाए तो आप उसे कैसे withdrawal करेंगे। आपने full and final withdrawal request तो लगा दिया है और रिक्वेस्ट लगाने के बाद आपके लेटेस्ट कंपनी जो प्रेजेंट कंपनी था उसका सारा पैसा withdrawal हो गया है, लेकिन आपके पुराने मेंबर आईडी का पैसा अभी फंस गया है। वो एक कंपनी का पैसा भी हो सकता है, वो चार पांच कंपनी का पैसा भी हो सकता है, या जितनी मेंबर आईडी है सभी कंपनी का पैसा जो है फंस सकता है। तो दोस्तों पहली बात, आप लोगों को गलती करनी ही नहीं है। अगर आप एक PF मेंबर है तो आप लोगों को इस तरह गलती बिल्कुल ही नहीं करनी है। तो withdrawal करते समय आप लोगों को क्या-क्या गलती नहीं करनी है और अगर गलती हो भी जाए तो उस गलती का क्या समाधान है, पूरी जानकारी वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए subscribe, और अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ कर दीजिएगा SHARE. चलिए दोस्तों हम अपने मोबाइल स्क्रीन पर आपको लेके चलते हैं। दोस्तों हम आ चुके हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और यहाँ पे हमने गूगल क्रोम को ओपन कर रखा है। गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद यहाँ सर्च बॉक्स में UAN लॉगिन लिख के सर्च करेंगे। जैसे दोस्तों UAN लॉगिन लिख के सर्च करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के हमारे सामने आ गया। पहला वाला लिंक जो दिया गया इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के हमारे सामने आ जाएगा। दोस्तों मैं मोबाइल में कर रहा हूँ तो इसके लिए आप लोगों को यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर डेस्कटॉप साइड आएगा, इस पर आप लोग क्लिक कर देना है। तो जैसे तो दोस्तों जैसा कंप्यूटर में खुलता है सेम टू सेम खुल के आपके सामने आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, आप लोग को अपना UAN नंबर डालना है, पासवर्ड डालना है, कैप्चा डालना है, साइन बटन पर क्लिक कर लेना है। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के हमारे सामने आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे हम व्यू वाले ऑप्शन पे जाएंगे। व्यू वाले ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ पे सर्विस ट्री दिया गया है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। जैसे सर्विस ट्री पे हम क्लिक करेंगे जितनी भी कंपनी में हमने काम किया होगा सभी का मेंबर आईडी यहाँ पे शो कर जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोग क्या गलती नहीं करनी है, चलिए आप लोगों को बताते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे चार कंपनियों में काम किया है। लास्ट वाली कंपनी जो है मेरी प्रेजेंट कंपनी है, जो कंपनी मैं फिलहाल अभी काम कर रहा था वो कंपनी लास्ट वाली कंपनी है, और पिछले तीन कंपनियों में मैंने काम किया है। तो दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, जब भी आप कंपनी छोड़ते हैं, लगा लीजिए पहली कंपनी में आपने काम किया, उस कंपनी को छोड़ दिया, उसके बाद दोस्ती दूसरी कंपनी ज्वाइन किया, तो आप लोगों को क्या करना है कि पहली कंपनी का पैसा को दूसरी कंपनी में ट्रांसफ़र कर लेना है। अगर आपने दूसरी कंपनी में काम किया, फिर दूसरी कंपनी को छोड़ दिया, फिर तीसरी कंपनी ज्वाइन किया, तो, तो तीसरी दूसरी कंपनी का PF का पैसा जो है तीसरी कंपनी में ट्रांसफ़र कर लेना है। इसी तरह से आप अपने चौथी कंपनी ज्वाइन किया है तो यहाँ तीसरी कंपनी में सारा पैसा ट्रांसफ़र होकर तीसरी में आ गया, पहले और दूसरी का पैसा ट्रांसफ़र होकर तीसरी में आ गया, तो तीसरी का क्या करना है आपको चौथी में ट्रांसफ़र कर लेना है। इस तरह से आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर इस तरह से आप ट्रांसफ़र नहीं करना चाहते हैं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे कि तीन कंपनियों का पैसा आपने जो है ट्रांसफ़र नहीं किया, नहीं withdrawal किया और चौथी कंपनी आपने ज्वाइन कर लिया। चौथी कंपनी ज्वाइन करने के बाद आप लोग PF का फुल एंड फाइनल पैसा withdrawal करना चाहते हैं तो उससे पहले आप लोगों को क्या करना है कि पुरानी जो तीन कंपनी है वो तीनों कंपनी का PF का पैसा को सबसे पहले आप लोगों को ट्रांसफ़र करके चौथी कंपनी में इकट्ठा कर लेना है। दोस्तों बहुत सारे लोग यहाँ पे गलती और करते हैं, जब ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट लगाते हैं, ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट लगाने के बाद पासबुक चेक नहीं करते हैं, उनका अमाउंट आया या नहीं आया, एक कंपनी का आया, दो कंपनी का आया, इस तरह से चेक नहीं करते हैं और क्या करते हैं कि withdrawal रिक्वेस्ट लगा देते हैं। अगर लगा लीजिए, मान लीजिए आपका दो कंपनियों का पैसा तो आपके लास्ट वाली कंपनी में ट्रांसफ़र होकर आ गया, लेकिन एक कंपनी का पैसा जो है आपका जो ट्रांसफ़र होकर नहीं आया वो अभी पेंडिंग में था। अगर आप PF का full and final withdrawal request लगा देंगे तो ये दो कंपनी का और ये लास्ट वाली कंपनी का तो निकल जाएगा, जो तीसरी कंपनी था उसका पैसा आपका फंस जाएगा, क्योंकि वो पैसा अभी ट्रांसफ़र होकर आपका नहीं आया था और आपको withdrawal होने के बाद अगर ट्रांसफ़र होकर आ जाता है तो आपका पैसा फंस जाएगा। तो दोस्तों इस तरह गलती आप लोगों को नहीं करना है। आप लोगों को सबसे पहले क्या करना है कि आप लोगों को PF का फुल एंड फाइनल पैसा withdrawal करने से पहले आप लोगों को जितनी भी कंपनियों में आपने काम किया है उसका मेंबर आईडी में जितने पैसे बचे हुए हैं सभी को प्रेजेंट अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लेना है। और ट्रांसफ़र होने के बाद ये कंफर्म कर ले कि आपका पूरा पैसा ट्रांसफ़र होकर आपके पासबुक में आ गया है या नहीं आया है, आपके प्रेजेंट PF अकाउंट में आ गया है नहीं आया है, उसके बाद ही PF का full and final withdrawal request लगाएँ। मान लीजिए दोस्तों आपने यहाँ पे गलती कर दिया है और पुराने मेंबर आईडी का PF का पैसा जो है नए जो मेंबर आईडी था, जैसे प्रेजेंट मेंबर आईडी था, उसमें आपने ट्रांसफ़र नहीं किया और प्रेजेंट मेंबर आईडी से आपने PF का फुल एंड फाइनल withdrawal कर दिया है, तो पुराने मेंबर आईडी का पैसा आपका फंस गया है, तो उसको आप निकालना चाहते हो तो किस प्रकार से निकालेंगे, चलिए आपको बताते हैं दोस्तों। तो इसके लिए दोस्तों आप लोगों को क्या करना है कि जैसे आप इसका फुल एंड फाइनल PF का withdrawal करने के बाद अगर किसी कंपनी में आप ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पर आपको ज्वाइन कर लेना है। ज्वाइन करने के बाद जब वहाँ पर आपको एक या दो महीना हो जाता है तो मेंबर आईडी जनरेट कर दिया जाता है। जब मेंबर आईडी जनरेट कर दिया जाएगा तो उसके बाद आप लोगों को क्या करना है कि जितनी भी कंपनियों का PF का पैसा आपका फंसा हुआ था, बचा हुआ पैसा था, जैसे कि लगा लीजिए ऊपर के तीन कंपनियों का PF का पैसा मैंने ट्रांसफ़र नहीं किया था या एक कंपनी का PF का पैसा ट्रांसफ़र नहीं किया था, जितनी भी कंपनियों का PF का पैसा आपने ट्रांसफ़र नहीं किया था उसको जो आप जिस कंपनी में फ़िलहाल काम पे लगे हैं उसमें ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट डाल देना है और ट्रांसफ़र कर लेना है, तभी आपका पुराने PF का पैसा जो है निकाल पाएंगे, नहीं तो नहीं निकाल पाएंगे। तो ये ये था पहला तरीका दोस्तों। दोस्तों आप कहीं भी काम नहीं करना चाहते, जो आपकी अभी फ़िलहाल कंपनी जो लास्ट कंपनी थी उसके बाद आप कहीं भी काम नहीं करना चाहते और आपके पुराने मेंबर आईडी का पैसा फंसा हुआ है उसको निकालना चाहते हैं, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि online ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे कि आप पुराने मेंबर आईडी का फंसा हुआ पैसा जो है online निकाल सकते हो। online आप PF का पैसा जो है नहीं निकाल पाएंगे अगर फंसा हुआ पैसा है तो। तो इसके लिए दोस्तों आप लोगों को क्या करना होगा कि ऑफलाइन फॉर्म भरना होगा, ऑफलाइन फॉर्म भरकर सबमिट करना होगा, तभी आप PF का पैसा जो है पुराने मेंबर आईडी का फंसा हुआ पैसा निकाल सकते हैं। इसके लिए आपको बहुत झंझट करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों जो पहला तरीका मैंने बताया था वो बहुत आसान तरीका है। अगर आप नहीं भी काम करना चाहते हैं तो दो चार महीना किसी कंपनी में काम कर लीजिए, पुराने मेंबर आईडी का पैसा जब ट्रांसफ़र होकर आपके प्रेजेंट अकाउंट में आ जाए तो उसके बाद आप वहाँ पे छः महीना काम करने के बाद आप वहाँ पे रिजाइन देकर अपना जो है PF का फुल एंड फाइनल पैसा withdrawal कर सकते हैं, सारा पैसा आसानी से निकल जाएगा।
अगर आप ऑफलाइन तरीका अपनाते हैं तो ऑफलाइन तरीका में बहुत झंझट पड़ेगा, क्योंकि PF ऑफिस वाले जल्दी फॉर्म तो सबमिट करेंगे तो फॉर्म सबमिट लेगा नहीं, और सबमिट अगर ले भी लेता है तो बहुत टाइम लगा देगा। तो इसलिए आप online तरीका ही बढ़िया होगा। तो दोस्तों ये थी छोटी जानकारी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ SHARE करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।